विकास विकास विकास, यही मेरा चुनाव में मुद्दा है। सभी सार्वजनिक स्थलों पर वाईफाई की सुविधा होगी। पटना के फाउंटेन सिटी के रूप में विकसित किया जाएगा। हमारी महिलाएँ हमसे बहुत खुश रहती हैं, गला मिलकर बात करती हैं, इतना प्रभावित हो जाती हैं, मैं भी भावुक हो जाती हूँ। क्योंकि मैंने पिछले पाँच वर्षों के दौरान महापौर रहते हुए पटना को साफ सुंदर स्वच्छ बनाने का काम की। मैंने अपने कर्मचारियों के लिए आजीवन पारिवारिक पेंशन दी हूँ, जो पूरे Bihar में भी नहीं था, वो मैं पटना में करके दिखाई हूँ। मैं अब जीत कर आऊँगी तो सभी दैनिक कर्मचारियों को परमानेंट करूँगी। इस बार महापौर और उप महापौर का चुनाव सीधे जनता करेगी।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Live Cities. मैं हूं आपके साथ शिवम। Bihar नगर निकाय चुनाव का एक बार फिर से ऐलान हो चुका है। राज्य निर्वाचन आयोग ने तारीखों का ऐलान कर दिया है। दो चरणों में चुनाव होने हैं। ऐसे में इस वक्त हमारे साथ पटना की निवर्तमान मेयर सीता साहू हैं, हम उनसे बात करेंगे। सबसे पहले तो मैम आपका बहुत स्वागत है।
Thank you.
क्या लगता है मैम कि इस बार भी जीत आपकी ही होगी?
निश्चित रूप से,
मैडम, आपको ऐसा क्यों लगता है कि जीत आपकी ही होगी?
क्योंकि मैंने पिछले पाँच वर्षों के दौरान महापौर रहते हुए पटना को साफ सुंदर स्वच्छ बनाने का काम की। जहाँ पहले पटना के चौक चौराहे, गली मोहल्ला कूड़ा कचरा का ढेर रहता था, जिसमें लोगों को परेशानी होती थी, अब तक अब स्थिति बदल गई है। गली मोहल्ला चौक चौराहे में कचरा खत्म हो चुका है। आज पटना की साफ सफाई व्यवस्था चाक चौंध हुई है। दिन और रात की पाली में सफाई कराए जा रहे हैं। अत्याधुनिक मशीनों का इस्तेमाल साफ सफाई के लिए किया जा रहा है। मैंने पटना के लोगों की जो बुनियादी ज़रूरतें थी उसे पूरा करने का भरसक प्रयास किया। आपको जानकर आश्चर्य होगा, पिछले पाँच वर्षों के दौरान मैंने पटना नगर निगम क्षेत्र में बयालीस सौ सड़क और एवं ना, नाला का निर्माण कराया है। पेयजल की समस्याओं से पटना वासियों को निजात दिलाया है। जहां जून 2017 के पूर्व मात्र 117 बोरिंग से पटना के लोगों को पानी की आपूर्ति की जा रही थी, जो काफ़ी कम थी। मैंने सिर्फ पिछले पाँच सालों में 110 बड़े बोरिंग का निर्माण की स्वीकृति दी और काम करवाई। बोरिंग के साथ साथ हर घर तक नल जल पहुंचाने हेतु नया जल पूर्ति का पाइप बिछाई। इसके अलावा माननीय पार्षदों के अनुशंसा पर ग्यारह सौ समरसेबुल बोरिंग का निर्माण करवाई। पटना शहर के गली मोहल्लों एवं सर सड़कों का सड़कों को अंधेरे से मुक्ति दिलाने के लिए बिरासी हज़ार एलईडी लाइट स्ट्रीट लाइट लगवाई। आज पूरा शहर दुधिया रोशनी से नहा रहा है। मैंने लगभग अस्सी पार्कों का निर्माण कराई हूँ। पिछले पाँच वर्षों में करवाने के काम की हूँ। दर्जनों सामुदायिक भवनों का निर्माण कराया गया, जन सेवा केंद्र बनवाए गए। पटना के गंगा किनारे साफ सफाई व्यवस्था को सुदृढ़ की। कोरोना महामारी के दौरान पटना नगर निगम को ने पटना के लोगों को कोरोना संक्रमण के में बचाव हेतु टीकाकरण के व्यवस्था की, बेहतर व्यवस्था की। लगातार शहर को सैनिटाइज किया गया, जहां हमारे कर्मचारी दिन रात पटना के लोगों की सेवा में लगे रहे। कोरोना के दौरान सामुदायिक किचन, आश्रय आश्रय स्थल का व्यवस्था की गई। कोरोना में मृत लोगों को निःशुल्क दाह संस्कार कराया गया। कोरोना के दौरान एक सौ सड़सठ गर्भवती महिलाओं के सुरक्षित प्रसव की व्यवस्था पटना नगर निगम द्वारा की गई है। पिछले पाँच वर्षों के दौरान इतना काम पटना शहर के बेहतरी के लिए एवं यहाँ के लोगों के लिए किया गया है, इसे बताने में घंटों लगेगा।
मैडम, इस बार चुनाव का तरीका भी बदला है क्योंकि इस बार जनता वोट कर रही है, प्रचार प्रसार का तंत्र भी बदला है, तो कितनी बड़ी लड़ाई है क्योंकि मैदान में और भी कई लोग हैं।
इस बार महापौर और उप महापौर का चुनाव सीधे जनता करेगी। जनता, पटना की जनता पिछले सत्तर वर्षों के नगर निगम के कामों को देखा है और पिछले पाँच वर्षों के पटना नगर में जो बदलाव आया है, विकास की बयार बढ़ी है, बही है, उसे भी देख और महसूस किया है। इसलिए मुझे पूरा भरोसा है कि मेरे कार्य को देखते हुए पटना की जनता मुझे भारी बहुमत से जितवाएगी।
मैडम, इस बार आप जनता के बीच कौन-कौन से मुद्दे लेकर जाएंगी, क्योंकि पिछले पाँच साल आप पटना की मेयर रही हैं, बहुत सारे विकास कार्य को आपने किया है।
मैं विकास विकास विकास, यही मेरा चुनाव में मुद्दा है। मेरा संकल्प है कि मैं मैं चुनाव में पटना के सभी चौक चौराहों पर सार्वजनिक स्थलों पर सीसीटीवी कैमरे लगाऊंगी। अभी पच्चीस सौ अस्सी कैमरे सीसीटीवी कैमरे लगवा चुकी हूँ। सभी सार्वजनिक स्थलों पर वाईफाई की सुविधा होगी। पटना के फाउंटेन सिटी के रूप में विकसित किया जाएगा। प्राथमिक स्तर पर कचरे निस्तारण की व्यवस्था की जाएगी। पटना के शेष बचे पार्कों का मैं निर्माण कराऊंगी। डोर टू डोर कचरा संग्रहण की व्यवस्था को मजबूत की जाएगी। दक्षिणी पटना समेत नए इलाकों में बुनियादी सुविधा उपलब्ध कराने हेतु विशेष पैकेज की व्यवस्था की जाएगी। पटना के सभी बड़े नालों को ढककर सड़क का निर्माण कराया जाएगा, जिससे आम लगातार पटना में जाम की स्थिति बनी रहती है। मैं नौ बड़े बड़े नाले हैं, मैं चाहती हूँ कि उस पर पाट कर रोड बन जाने से बहुत मुक्ति मिलेगी हम हम लोगों को जाम से। विभिन्न वार्डों में अवस्थित प्राथमिक विद्यालयों का स्मार्ट बना स्मार्ट बनाया जाएगा। पर्यावरण को देखते हुए पेड़ पौधों लगाए जाएंगे। प्रदूषण को कम करने हेतु के उपाय, कई उपाय निगम द्वारा किया गया है, पर अभी भी प्रदूषण को नियंत्रित करने हेतु अनेक कार्य किए जाने हैं। अर्बन अर्बन फॉरेस्ट को मैं बढ़ावा दूंगी।
पटना की महिलाओं के लिए आपने क्या किया, क्योंकि आप भी एक महिला हैं?
मैं पटना की महिलाओं के लिए जहाँ तक कार्य का सवाल है तो मैं कह सकती हूँ कि जितने भी शहर में कार्य हुआ है उसका लाभ हमारी महिलाएँ, माताएँ, बहनें को भी मिले, ले रही हैं। मैंने पटना नगर निगम में महिलाओं को स्वावलंबी बनाने के लिए हेतु उन्हें रोजगार की उपलब्ध कराने की काम की हूँ। निगम की स्वच्छांगनी योजना का लॉन्च किया गया है, जिसकी चर्चा पूरे देश में है। स्वच्छांगनी के माध्यम से स्लम की महिलाओं को रोजगार दिया गया है। यही नहीं, एन यू एल एम के माध्यम से भी पटना की महिलाओं को रोजगार दिलाया गया है। भविष्य में अनेकों योजना है जो महिलाओं के लिए समर्पित है, जैसे पिंक टॉयलेट, इसके लिए स्वीकृति पटना नगर निगम द्वारा दे दी गई है। आने वाले दिनों में पटना पिंक टॉयलेट के देखने को मिलेगा। हमारी महिलाएँ हमसे बहुत खुश रहती हैं, गला मिलकर बात करती हैं और इतना प्रभावित हो जाती हैं, मैं भी भावुक हो जाती हूँ उन लोगों को देखकर।
तो मैडम, आपने तो बताया कि महिलाओं के लिए आपने क्या किया है, पर स्लम बस्ती में जो महिलाएँ रहती हैं, बच्चियाँ रहती हैं, उनके लिए आपने क्या किया है?
मैंने स्कूली छात्रों के लिए और स्लम एरिया की जो बच्चियाँ हैं उनके लिए सैनिटरी पाइप मैं उसकी मशीन की स्वीकृति दे चुकी हूँ, वो भी जल्द लग जाएगा। मैं जा आ रही हूँ, अब उसके बाद मशीन लग लगना शुरू हो जाएगा।
पटना में ऐसा कोई प्रोजेक्ट जो अधूरा रह गया, जो आपने इस बार नहीं पूरा किया है और अगर आप जीत के आती हैं तो वो पूरा करेंगी?
बहुत सारी महत्वाकांक्षी योजनाएँ हैं जो इस काल में पूरा नहीं कर पाई, मैं उसको आगे निश्चित रूप से पूरा करूँगी।
क्या लगता है मैडम कि पटना की जितनी भी सारी गलियाँ हैं, मोहल्ले हैं, वो एकदम चकाचक हो चुकी हैं आपके रहते हुए?
निश्चित रूप से पहले से ज़्यादा चकाचक है। हर गलियों में एलईडी लाइट लगी है जिसे लगातार साफ सफाई की जा रही है।
मैडम, पटना को जगमगाने के लिए आपने क्या कुछ कार्य किए हैं?
पटना के सभी बिजली के खंभों पर मैंने एलईडी लाइट, स्ट्रीट लाइट लगवाया है। यह मैंने पहली पहले भी बता चुकी हूँ। एलईडी बिरासी हज़ार से ऊपर एलईडी लाइट लगाया गया है।
मैडम, अगर आप इस बार भी जीत जाती हैं तो पटना वासियों के लिए क्या-क्या कार्य करेंगी?
मेरा संकल्प है कि मैं चुनाव में जीतने के बाद पटना के सभी चौक चौराहों पर, सार्वजनिक स्थलों पर सीसीटीवी कैमरे लगवाऊंगी। अभी तक पच्चीस सौ अस्सी सीसीटीवी कैमरे लग चुके हैं। वाईफाई की सुविधा उपलब्ध कराई जाएगी। पटना के के फाउंटेन फाउंट मेरा ये दिली इच्छा है, मैं पटना शहर को फाउंटेन शहर बनाऊंगी, जिससे प्रदूषण भी कम होंगे। प्राथमिक स्तर पर कचरे के निस्तारण की व्यवस्था की जाएगी। पटना के शेष बचे पार्कों का भी जीर्णोद्धार कराया जाएगा। डोर टू डोर कचरा संग्रहण की व्यवस्था मजबूत की जाएगी। दक्षिणी पटना समेत नई इलाकों में बुनियादी सुविधा उपलब्ध कराने की हेतु विशेष पैकेज की व्यवस्था की जाएगी। पटना के सभी बड़े बड़े नालों को ढककर सड़क का निर्माण कराया जाएगा। मोहल्ला क्लिनिक सभी वार्डों में खोला जाएगा। विभिन्न वार्डों में अवस्थित प्राथमिक विद्यालयों को स्मार्ट बनाया जाएगा। पर्यावरण को देखते हुए पेड़ पौधों पेड़ पौधे लगाए जाएंगे। प्रदूषण को कम करने के हेतु कई उपाय नगर निगम द्वारा किया गया है, पर अभी भी प्रदूषण को नियंत्रण करने हेतु अनेक कार्य किए जाने हैं। अर्बन अर्बन फॉरेस्ट को मैं बढ़ावा दूंगी।
एक महत्वपूर्ण सवाल है, आप पटना नगर निगम की मेयर रह चुकी हैं, आपने नगर निगम के कर्मचारियों के लिए क्या कुछ कार्य किया है?
कर्मचारी तो मेरे परिवार हैं, उन्हीं के बल पर मैं नगर निगम को संभाली हुई हूँ और उनकी बहुत स्थिति खराब थी। मैं उन लोगों के लिए सातवां वेतन दी हूँ जो पूरे Bihar में कहीं नहीं था। मैं इनका लाभ उन लोगों को दी हूँ। मैंने अपने कर्मचारियों के लिए आजीवन पारिवारिक पेंशन दी हूँ, जो पूरे Bihar में भी नहीं था, वो मैं पटना में करके दिखाई हूँ। मैंने नगर निगम के कर्मचारियों के अधिकारों की रक्षा के लिए माननीय वार्ड पार्षद डॉक्टर आशीष कुमार जी और भी, और भी पार्षद को न्याय न्यायालय न्यायालय में याचिका दाखिल करवाई। उसका फैसला आ गया है। मैं अब जीत कर आऊँगी तो सभी दैनिक कर्मचारियों को परमानेंट करूँगी। निगम के में अधिकार आउटसोर्सिंग की व्यवस्था को समाप्त करने का प्रयास करूँगी। मैंने वर्षों पूर्व रिटायर कर्मचारियों के सभी बकाया राशियों का भुगतान करने का निर्णय की ली और अब तक लगभग कुल 200 करोड़ बकाया में से लगभग डेढ़ सौ करोड़ मैं उन लोगों को भुगतान कर चुकी हूँ। बाकी शेष राशि का भी भुगतान मैं जीत के बाद ज़रूर करा दूँगी। एक भी रिटायर्ड कर्मचारी इस लाभ से वंचित नहीं होंगे, यह मैं भरोसा देती हूँ।
तो हमारे साथ पटना नगर निगम की निवर्तमान मेयर सीता साहू थी, जिन्होंने सभी सवालों का जवाब दिया और यह भी बताया कि उन्होंने पाँच सालों में क्या कुछ कार्य किए, पटना नगर निगम के कर्मचारियों के लिए उन्होंने क्या कुछ कार्य किए हैं और इनको यह भरोसा है कि वो एक बार फिर से पटना की मेयर बनेगी। ये तो जब परिणाम आएंगे तभी पता चल पाएगा। कैमरामैन गुड्डू के साथ मैं शिवम, Live Cities पटना।